रोज सुबह ओफिस जाने से पहले सबसे बड़ा जो काम होता है वो यह होता है कि आखे राज मैं क्या पहनो लड़कियों के साथ यह सबसे बड़ी दिक्करत है कि चाहे जितने भी कपड़े क्यों ना हो जाए हमेशे यही लगता है कि आज तो पहनने के लिए कुछ नहीं खेर मैंने निकाली एक कुर्ती और उसके बाद उसको किया आईरन आईरन तो आप देखी सकते हैं मेरा हाथ आईरन करने में तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है मेरे से अच्छा से आईरन जो कहते हैं वह नहीं हो सकता मैं काम चलाओ आईरन करती हूँ ताकि बस पहनने लाइक हो जाए इसके बाद मैं कुर्ती पहन के हो गई ready जो मैं कैमरा के सामने दिखा रही हूँ तो जब मुझे कुछ पहनने के लिए समझ नहीं आता है तो फिर मैं कुर्ती पहन लेती हूँ इससे आपका जो आपके सकते एनर्जी ए दिन बर बना रहेगा वरना भूख लग जाती है फिर जल्दी सो मैंने फटा फट फटा फट जो है एक रोटी खाई और मैं सोच रही थी कि ब्लॉग आज कल रेगुलर बनाओंगी तो ठीक है मैंने बना लिया इसके बाद ऑफिस के लिए मैं टिफिन पैक कर रहे थी जिसमें मैंने पैक किया तीन रोटिया क्यूंकि 2-3 रोटी तो मुझे चनिये होती है तो मैं अपना हिसाफ से रोटी पैक कर लेती हूं और एक रोटी जो है वो मिकॉवन माति के लिए ले जाती हूं और यहां पर बनी थी भिंडी और अलू की बजिए तो मैंने बिंडी और आदु का भुजिया भी टिफिन में डाला और इसे पैक किया ले जाने के लिए और एक साथ ही मैं कैमरा हैंडल कर रही थी और खाना पैक कर रही थी तो कैमरा थोड़ा इधर उदर हो रहा है जो कि आप इसमें देख भी सकते हो यह नाश्तर के लिए नाश्तर में नाश्तर में नाश्तर में यहाँ से एक रोटी खाकर रही है और आखिरकार मैंने पूरा भूजिया वगएरा अब कुछ पैक कर लिया इसके बाद मैं निकल गई ओफिस के लिए ओफिस पहुचने के बाद तुरंत जो सबसे पहले मुझे लेंस ने uda से ऐ twenty आ यह तो उसके बाद हम ने में अट बैट can you stay इन finden अरहले से और हॉस ने यह थी Resistance ने सबांब चुद ऑफ नंच के टाइम पर चार पांच अलग को सी त। 15 लोग साथ में खाते है तो एक तरह से былиन इसमें नंच की वाद कि और चाम पर ऑफिस से रेटान आ रहे थे तो शिपरार मेरे को थोड़ा गुलगॉप्पे खाने का मन हो गया हमने का चलो यार थोड़ा गॉल गुबपे फिंच रुपइ एक प्लेट जो है गुलगपा क्वा एंड बिरियानी आप देख सकते हो कि तब पढ़िया है आई तो लव बिरियानी उसके बाद मैंने खाया बिरियानी